आपके आसपास में घटती है कुछ खौफनाक घटनाएं। कुछ लोग इसे नहीं मानते हैं, पर जिनके साथ ये घटनाएं घटती है उनका जीवन खौफ से भर जाता है। हम कुछ ऐसी ही घटनाओं के विषय में जानेंगे जो सच्ची घटना पर आधारित है। अगर आपके पास कोई सच्ची घटना पर आधारित कहानी है तो आप हमारे चैनल को भेज सकते हैं। अगर आपकी कहानी हमारे चैनल को पसंद आती है तो हमारे तरफ से आपको आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर दी जाएगी। हम जानेंगे आज की कहानी के विषय में, वह कौन थी। डरावनी सबसे खौफनाक कहानी है, गांव से होकर शहरों तक सनसनी को चीरती हुई यह कहानी है। अपने विवेक से देखें, अपने संयम से देखें, डर को काबू करें, डर के आगे जीत है। कहते हैं ठंड का मौसम था। गांव में दूर तालाब के किनारे शंभू काका की एक मड़ई थी। वहां कुछ आम के बागीचे थे। आसपास घने जंगल होने के कारण वह स्थान बहुत ही डरावना लगता था। शाम हो चुकी थी, आसमान में बिजली चमक रही थी। धीरे धीरे रात होने को आ रही थी। आंधी तूफान का मौसम बदलकर एक झुंझुड़ी सी पैदा कर रही थी, खौफ पैदा कर रही थी। अगर आप उस स्थान से गुजरे तो पेड़ों की आवाजें आपके अंदर एक डर पैदा कर देगी। शंभू काका अपने मड़ई में सो रहे थे। मड़ई में सो रहे शंभू काका के पास ही एक गाय बंधी हुई थी। शंभू काका एक गाय पाल रखे थे और गाय वहां बंधी हुई थी। रात काफी हो, हो चुकी थी। पेड़ों की टकराने की आवाजें निकल रही थी और काफी डरावनी आवाजें थी। गाय डर के मारे शंभू काका के खटिए के पास आकर चिपक गई। शंभू काका सोए सोए ही हट हट की आवाज के साथ गाय को दूर करने की कोशिश कर रहे थे, पर गाय वहां से नहीं हट रही थी। अब शंभू काका उठे और गाय को सहलाने लगे। उन्हें लगा कि शायद मच्छर काट रहा होगा गाय को। उन्होंने सामने जल रही आग जो बुझने वाली थी उससे थोड़ी थोड़ी धुआं निकल रही थी, फिर से उसे फूंक मारकर जलाने की कोशिश करने लगे ताकि कुछ धुआं हो और मच्छर वहां से भाग जाए। फूंक मारने की कोशिश में अचानक थोड़ी सी रोशनी हुई और उन्होंने देखा कि उनके खाट के पास एक औरत खड़ी है और उन्हीं की तरफ देख रही है।
शंभू काका को लगा शायद वहम होगा। उन्होंने जोर जोर से फूंक मारना चालू किया। अब आग काफी जल चुकी थी और शंभू काका साफ साफ देख सकते थे कि एक औरत उनके खाट के पास बिखरे बाल, लाल आंखें, डरावना चेहरा और झुरझुराहट पैदा कर देने वाली ऐसी दिख रही थी और उन्हीं के सामने वह देख रही थी। शंभू काका काफी डर गए। डरते डरते हिम्मत करके फिर भी उन्होंने पूछा कि कौन हो, पर वहां से कोई आवाज नहीं आई। फिर भी शंभू काका उठे और फिर आवाज लगाई, सुनाई नहीं दिया, कौन हो? इस बार बहुत ही सरसरा देने वाली और डरावनी नाक से कहे जाने वाली आवाज सुनाई पड़ी। शंभू काका डर गए, फिर भी हिम्मत करके पूछा, निकालू लाठी, निकालू डंडा, कौन हो तुम, बताओ मुझे। इस बार वह औरत हंसते हुए बोली, तू मुझे डराएगा, तू मुझे भगाएगा, आज तक मुझे यहां से कोई भगा नहीं सका। मैं आज कई सालों से यहीं रह रही हूं और तू मुझे भगाएगा। शंभू काका सोचने लग गए। आवाजें कुछ हद तक समझ में आ रही थी और चेहरे भी कुछ हद तक जाने पहचाने लगने लगे। उन्हें याद आया कि आज से 10 से 15 वर्ष पहले यहाँ पर एक लड़की पेड़ से गिरकर मर गई थी। वह रामोतर की लड़की थी। अब उनका डर थोड़ा सा कम हुआ। फिर भराए हुए गले से उन्होंने पूछा कि कहीं तुम रामोतर की लड़की तो नहीं हो? अब उस औरत ने रोते हुए, सुबकते हुए, दर्द भरी आवाज में कहा, हाँ, मैं वही लड़की हूँ। आप लोगों ने बचपन में 15 वर्ष पहले मुझे पेड़ से गिरने के बाद मरा हुआ कर कर मुझे दफना दिया था। मेरा अंतिम क्रियाक्रम अच्छे से नहीं हुआ, जिस कारण मैं आज 15 वर्षों से यहीं भटक रही हूँ। मेरा अंतिम संस्कार कर दो तो मुझे आत्मा को मुक्ति मिल जाए। शंभू काका रोते हुए सुबह सबको सारी बात बताई। रामोतर भी आया। उसे बहुत ही दुख हुआ अपनी बेटी के विषय में जानकर। तो उसने सुबह ही पंडितों को बुलाकर क्रियाक्रम करवाया और उसका अंतिम संस्कार अच्छे से कराकर उसकी आत्मा को मुक्ति दिलवाई। तब से लेकर आज तक वह वापस किसी को नहीं दिखी। जाने उसकी आत्मा कहाँ लुप्त हो गई। कहानी कैसी लगी आप अवश्य लोगों को सुनाएं, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके पास कोई कहानी है तो हमें अवश्य सुनाएं। हम आपकी कहानी लोगों को सुनाएंगे। अगर आपकी कहानी लोगों को पसंद आती है तो हमारे चैनल की तरफ से आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर दिए जाएंगे। अगली कहानी कल नेक्स्ट वीडियो में जरूर देखिएगा। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। धन्यवाद।